एक्सरसाइज 18 बी का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 कहता है पृथ्वी की भूमध्य रेखा की लंबाई चालीस हजार चालीस किलोमीटर है। पृथ्वी ये है, जरा इसको समझने की कोशिश करो। ये पृथ्वी है, ये पृथ्वी इस अक्ष के चारों तरफ इस तरह से घूमती है और भूमध्य रेखा क्या होता है, ये रेखा पृथ्वी के चारों तरफ इसके लंबवत पृथ्वी के चारों तरफ ऐसे गोल सी रेखा होती है जिसे हम क्या कहते हैं, भूमध्य रेखा कहते हैं। जैसे पृथ्वी है, ये पृथ्वी है, इस पृथ्वी के चारों तरफ एक रस्सी लपेट दीजिए, पृथ्वी के चारों तरफ क्या कर दीजिए, बॉल, फुटबॉल ले लीजिए। अब फुटबॉल के चारों तरफ मान लो फुटबॉल ऐसे ही घूम रहा है, ठीक है, तो जो बाहरी वाला हिस्सा घूम रहा है बीचों बीच ऐसे अगर घूम रहा है तो जो बाहरी वाला हिस्सा है, कोई बॉल रखे हो, बॉल बॉल है किसी के पास? हाँ ले आओ जरा, इसको समझो। हम्म, गुड। देखो सपोज कर लो ये क्या है, ये एक पृथ्वी है, ठीक है, और ये पृथ्वी ऐसे ऐसे घूम रही है, ऐसे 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 घूमने के कारण ही क्या होता है, दिन और रात होता है। मान लो ये सूर्य है, अब सूर्य से, सूर्य फिक्स है, सूर्य क्या है, फिक्स है इसकी तुलना में, और ये बेचारा पृथ्वी ऐसे ऐसे घूम रहा है। तो अब सूर्य से जो प्रकाश पृथ्वी के इतने भाग पर पड़ेगा, इतने भाग पर पड़ रहा नहीं पड़ रहा बताओ, और इधर क्या रहेगा, पीछे की तरफ अंधेरा रहेगा, तो जिधर उजाला रहेगा उधर कहेंगे दिन हुआ है, और जिधर अंधेरा है कहेंगे रात हुआ है। अब ये पृथ्वी चूंकि लगातार ऐसे घूमती है तो ये लगातार एक तरफ सुबह होता है, एक तरफ सुबह होता है और दूसरी तरफ रात होती जाती है, और इस तरह से पृथ्वी के कुछ भाग पर उजाला और कुछ भाग पर क्या रहता है, अंधेरा रहता है। तो कुछ भाग मतलब आधे भाग पर उजाला रहता है, आगे भाग पर अंधेरा रहता है। जो भाग सूर्य के सामने पड़ता है वहां दिन निकला रहता है, और जिस भाग पर सूर्य का पर किरण नहीं पड़ता वहां पर रात रहती है। अब चूंकि ऐसे ऐसे घूम रहा है तो ये वाला पोर्शन यहां से एक हम ऐसे रेखा खींच दें, कुछ इस तरह से क्या कर दें, रेखा यहां पर बीचों बीच इस तरह से खींच दें, तो ये हमारी क्या हो गई, ये हमारी हो गई जो सफेद रेखा हमने खींच दिया, ये रेखा क्या हो गई, भूमध्य रेखा हो गई। अब इस भूमध्य रेखा की जो लंबाई ये दे रहा है, इस भूमध्य रेखा की लंबाई जो दे रहा है वो ये पूरी भूमध्य रेखा की जो लंबाई दे रखा है वो चौवालीस हजार चार सौ मीटर है। भूमध्य रेखा की लंबाई कितना दे रखा है, भूमध्य रेखा की लंबाई कितना है? चालीस हजार चालीस किलोमीटर है, है कि नहीं बोलो? चालीस हजार चालीस किलोमीटर इस बुक में दिया हुआ है। फिर कहता है यदि इस रेखा के ऊपर, अब देखो बेटा ये भूमध्य रेखा की लंबाई हो गई, इससे हम इस पृथ्वी की त्रिज्या निकाल लेंगे, क्योंकि ये जो रेखा है ये किस पर है? पृथ्वी के गोलाकार भाग पर है और पूरा ऐसे लपेटा हुआ है, तो ये किसका निर्माण कर रहा है? एक वृत्त का निर्माण कर रहा है। अगर हम इसे भूमध्य रेखा की लंबाई देखें तो यह इस, अ, पृथ्वी का क्या है? परिधि हो गया। हुआ कि नहीं हुआ? तो अतः अगर इसकी त्रिज्या यहां से यहां तक क्या हो, स्मॉल are हो, तो यही भूमध्य रेखा की, ये पृथ्वी की, अतः पृथ्वी की परिधि कितनी हो गई? पृथ्वी की परिधि यही आपका भूमध्य रेखा की लंबाई हो गया जो चालीस हजार चालीस किलोमीटर है। अब परिधि किसके बराबर होता है? टू पाई, टू पाई, मान लो, अ, इसकी त्रिज्या आपने आर माना है तो टू पाई आर बराबर हो गया चालीस हजार चालीस किलोमीटर। अब यहां टू रखो, पाई की वैल्यू बाईस बट्टे सात रख दो और इंटू are बराबर चालीस हजार चालीस। तो आर की वैल्यू निकालोगे तो कितना आ जाएगा? चालीस हजार चालीस। इधर जितनी भी चीजें हैं सब उधर भेजो तो सात हाथ हर में ऊपर चला जाएगा, बट्टे दो गुणे बाईस नीचे है आ जाएगा। तो दो से दो दूना चार, दो सुनाए सुन, दो सुनाए सुन, दो दूना चार, दो सुनाए सुन हो गया। फिर दो से कटेगा, दो से ग्यारह बार में कटेगा, दो एकाएम दो, दो सुनाए सुन, दो सुनाए सुन, दो एकाएम सुन, दो सुनाए सुन। तो ये कितना हो गया बेटा? इसमें सात का गुणा करो, सात सुनाए सुन, सात एकाएम सात, सात सुनाए सुन, सात सुनाए सुन, सात एकाएम सात बटे ग्यारह। ग्यारह से कट करो, ग्यारह छका, ग्यारह छका छाछठ, चार और शून्य, छाछठ और चार सत्तर, चार और शून्य चालीस, तो ग्यारह तिया कितना हो गया? तैंतीस, सात और सात, ग्यारह सते सतहत्तर और ग्यारह सुना शून्य, इतना किलोमीटर बेटा पृथ्वी की क्या हो गई? त्रिज्या हो गई। अब ये इसी भूमध्य रेखा के ठीक ऊपर पृथ्वी की सतह से, पृथ्वी की सतह से सात हजार, सात हजार मीटर की ऊंचाई पर क्या घूम रहा है? एक उपग्रह। मतलब अगर मैं यहां से मानूं, मान लो ये इस, ये ऊंचाई ये है सात हजार मीटर। अब इस यहां पर क्या कर रहा है? एक उपग्रह घूम रहा है ऐसे, अर्थात पृथ्वी की भूमध्य रेखा के ऊपर ऐसे एक क्या घूम रहा है? उपग्रह घूम रहा है। तो कहता है यह उपग्रह कुल कितनी दूरी तय करेगा? तो वो कितनी दूरी तय करेगा? जब ऐसे ऐसे घूमेगा, ऐसे इसके ऊपर, ऐसे ऐसे इसके चारों तरफ, तो ये जो परिधि आएगी इसके बराबर दूरी तय करेगा। तो परिधि निकलेगा कब? जब इसकी त्रिज्या निकले। तो त्रिज्या कहां से निकलेगा? इसके केंद्र से। तो बेटा केंद्र से ये दूरी निकल गई और ये जो उपग्रह है वो यहां है, जो इसके परिधि से कितने मीटर की ऊंच-, ऊंचाई पर है, परिधि से कर है, इसकी सतह से कितने मीटर की ऊंचाई पर है? सात हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर है। अगर आप ये त्रिज्या यहां दिखाओ, अगर आप ये त्रिज्या यहां दिखाओ तो यहां से ये यहां सात हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर आएगा, क्योंकि ये भी वृत्ताकार पथ पर गति करेगा, इसके चारों तरफ ऐसे गति करता हुआ आएगा। तो हमें निकालना होगा पहले ये किस वृत्तीय पथ पर गति कर रहा है, जिस वृत्तीय पथ पर गति कर रहा है उस वृत्तीय पथ की त्रिज्या कितनी होगी। तो बेटा यहां से यहां तक की ये ऊंचाई कितना दे रखा है? सात हजार, और यहां से ये लंबाई आपने निकाला तिरसठ हजार, अ, तिरसठ सौ सत्तर किलोमीटर निकाला है। तो इसकी त्रिज्या कहां से कहां तक ली जाएगी? यहां से यहां तक ली जाएगी। तो लिखोगे अतः वृत्ताकार पथ की कुल त्रिज्या, वृत्ताकार पथ की कुल त्रिज्या, वृत्ताकार पथ पथ की कुल त्रिज्या बताओ कितना होगा? तिरसठ हजार आपने ये निकाला है, तिरसठ हजार सत्तर, और उसमें सात हजार क्या कर दोगे, जोड़ दोगे, जीरो सात तीन सात छह तेरह, इतना किलोमीटर क्या हो गया, त्रिज्या हो गया। अतः उपग्रह द्वारा, उपग्रह, उपग्रह द्वारा तय की गई कुल दूरी। तो इस वृत्तीय पथ का हमको परिधि निकालना होगा, और वृत्तीय पथ की परिधि आप मान लो टू पाई आर, क्योंकि परिधि किसके बराबर होता है, हमेशा टू पाई आर के बराबर होता है। यहां कैपिटल आर हमने लिया, यहां स्मॉल are लिया, यहां कैपिटल आर लिया। क्यों कैपिटल आर लिया? क्योंकि जो जोड़ करके त्रिज्या मिली है वो हमें जो जोड़ मिला है वो आर के कैपिटल, बड़े आर के बराबर मिला है। तो यहां पे रखो दो गुणे पाई की वैल्यू रखो बाईस बट्टे सात, और इसकी वैल्यू रखो तेरह हजार तीन सौ सत्तर। देखो सात से कटेगा क्या, सात कायम सात, छह तीन सात नवा तिरसठ, सात कायम सात, सात सुनाए सुन, ये कितना हो गया, गुणा कर दो बाईस दूना चौवालीस गुणे उन्नीस सौ दस। तो उन्नीस सौ दस का चौवालीस में आपको क्या करना है, गुणा।
फोर ज़ीरो जा ज़ीरो, फोर वन जा फोर, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, फोर वन जा four, three seven, zero four six seven, zero four, छः चार दस के शून्य हाथ में आया एक, सात दूना चौदह चार हाथ में आया एक, सात एक आठ। तो यही हो गया चौरासी हजार चालीस किलोमीटर की दूरी वह उपग्रह क्या करेगा, तय करेगा।